नमस्कार, मैं हूँ AbhigyanPrakash. अगर हम परिवर्तन की बात कर रहे हैं, देश के परिवर्तन की बात कर रहे हैं, कोरोना काल में होने वाले परिवर्तन की बात कर रहे हैं, तो बहुत सारे गंभीर विषय हैं जिसकी समस्या भी हम आपको लेकर आकर बताएँगे और समाधान भी साथ में आपको लेकर बताएँगे, एनालिसिस के साथ, आकलन के साथ। उसमें से एक बहुत बड़ा विषय जिससे हम शुरुआत कर रहे हैं वो क्या है? एग्रीकल्चर, कृषि। हम सब जानते हैं कि ये देश कृषि प्रधान है। हम सब जानते हैं कि इस देश में सबसे बड़ी इस भूमिका इस देश को चलाने की जो है वो अलग-अलग लोगों के साथ इस देश के मेहनत कश किसान की है। अगर किसान तरक्की करता है, अगर कृषि तरक्की करती है, अगर किसान आगे बढ़ता है, अगर किसान आधुनिक होता है, अगर एग्रीकल्चर मॉडर्नाइज होता है, तो बहुत सारे रास्ते इस देश के आगे बढ़ने के खुलते चले जाते हैं। लेकिन असलियत में क्या तस्वीर है, ये देखिए, ये समझिए। कहीं पर निराशा की भी कहानी है, लेकिन कहीं पर भयंकर सफलता की भी कहानी है। सरकार नए कदम ला रही है। जैसे मिसाल के तौर पर एक बड़ा कदम है कि किसान की जो उपज है, किसान का जो प्रोड्यूस है, किसान का जो प्रोडक्ट है, वो सीधे लोग किसान से खरीद सकते हैं। बिचौलियों के, मिडलमैन के, करप्शन के, भ्रष्टाचार के जो मौके हैं वो नहीं होने की जरूरत है। कंपनियाँ सीधे किसान से खरीद सकती है। लेकिन मेरा सवाल यह है कि ये फॉर्मूला अच्छा है, देखना यह होगा कि ये कितना सफल होता है। क्या किसान को वो कंफर्ट जोन मिलेगा, वो इत्मीनान मिलेगा किसान को कि वो सीधे बड़ी कंपनियों से ताल्लुक रखे, सीधे बड़ी कंपनियों से रिश्ता रखे, बिचौलियों को खत्म कर दे और सीधे अपना अनाज बेच सके या अपना प्रोडक्ट बेच सके। क्योंकि बहुत सारी चीजें होती है। एक, एक चीज मैं आपको समझाना चाहता हूं, कैश क्रॉप। ये कैश क्रॉप क्या होती है? कैश क्रॉप होता है फल फूल, माफ करिएगा सब्जी वगैरह, जो सीजन टू सीजन होती है। जैसे अलग-अलग सीजन जब आते हैं तो वो होती है। तो किसान को ज्यादा जल्दी रहती है इनको बेचने की, और इसी में बहुत सारा खेल होता है जो कि गलत है, जो कि भ्रष्टाचार से लेस है। वो होता है होर्डिंग का, जमाखोरी का, जिससे किसान को नुकसान पहुंचाया जाता है। लेकिन जो लोग होर्डिंग करते हैं, जो लोग जमाखोरी करते हैं, वो फायदा उठाते हैं। तो इस चेन को, ये जो सिलसिला बना हुआ है, इसको तोड़ने की जरूरत है। कोशिश कर रही है सरकार। बहुत इंपॉर्टेंट होगा देखना, बहुत ज्यादा अहमियत होगी इस बात को देखना और समझना कि किस तरह से वो चेन टूटती है। दूसरी बड़ी बात, मैं भी, मेरे लिए भी बहुत बड़ा तजुर्बा था जब मैंने देखा जाकर देश के एक बहुत ही प्रतिष्ठित संस्थान में एग्रीकल्चर रिसर्च के, कि किस तरह से किसानों के लिए नए नए शोध किए जा रहे हैं नई नई रिसर्च की जा रही है। मैंने लेबोरेटरीज में जाकर जब देखा तो बहुत प्रभावित हुआ। आज ऐसे ऐसे फॉर्मूला बनाए जा रहे हैं कि किसान कम जमीन पर भी ज्यादा पैसे कमा सकता है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने खुद कहा है कि 2022 तक उनका दावा है या उनकी उम्मीद है कि किसान की आमदनी दुगनी होगी। लेकिन ये कैसे होगी दुगनी? ये वैसे ही दुगनी होगी अगर सही तकनीक, अगर सही एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी जो है वो किसान अडॉप्ट करेगा, उसको एक्सेप्ट करेगा। दिलचस्प बात यह है कि उस पर जो शोध हो रहा है वो बहुत जबरदस्त है। देखिए, सुनिए, समझिए उस शोध को, क्योंकि ऐसा नहीं है कि शोध नहीं हो रहा है। और अगर वो शोध, अगर वो रिसर्च, अगर वो फॉर्मूला उसकी टोटलिटी में, उसकी पूर्णतः तस्वीर में किसान तक पहुंचते हैं, तो वो किसान जिसकी जान चली जाती है, जो लोकल साहूकार से कर्ज लेता है, वो किसान जिसकी तमाम तकलीफें होती हैं, वो किसान जिसके बारे में मैंने सालों साल रूरल रिपोर्टिंग की है, बताया है, जो लैंडलेस होता है, यानी कि किसी और के खेत पर मजदूरी करता है, खुद की जमीन नहीं होती, उस सब की तकलीफें दूर हो सकती हैं, क्योंकि अगर वो छोटी जमीन पर भी खेती करता है और उसकी उपज का तरीका बाजार में बिकने का सही होता है और टेक्नोलॉजी और नया एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स जो हैं, टेक्निकल जो हैं, वो उसको सपोर्ट करते हैं, वो उसको सहूलियतें देते हैं, तो बहुत कुछ बदल सकता है। तो ये सब कुछ बड़े परिवर्तन हैं जिसकी तरफ देखने की जरूरत है। हम चाइना की बात करते हैं, बिल्कुल सही है, बिल्कुल होनी चाहिए, लेकिन जानिए कि उनके यहाँ जो उपज का प्रतिशत है वो हमारे यहाँ से दुगने से ज्यादा है कुछ मामलों में। तो कहना आसान है, कहना आसान है, करना मुश्किल है, असंभव नहीं है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, असंभव नहीं है, करना मुश्किल है। इंपॉर्टेंट ये है कि ये जितना भी काम हो रहा है इसको वाकई एक लंबे रास्ते पर परिवर्तन के, एक लंबी दिशा में परिवर्तन के तब्दील करना, और इन्हीं सब मसलों पर जो देश के भविष्य की तरफ बदलाव को देखते हैं कि ये बदलाव क्या है, कैसा है, कैसा होना चाहिए और हमारी और आपकी जिंदगी को कैसे इंपैक्ट कर रहा है, कैसे प्रभावित कर रहा है, ये फोकस रहेगा इस सीजन टू का, मेरे परिवर्तन का। आप तक पहुंचकर, स्टूडियो से बाहर निकलकर कोशिश ये रहेगी कि हकीकत बताऊं, साथ में समाधान बताऊं, जैसे मैंने कहा ये हमारी यूएसपी रहेगी, और भविष्य का रास्ता बताऊं। जुड़े रहिए पहले की तरह मेरे साथ परिवर्तन पर शनिवार रात 10 बजे इसका पहला टेलीकास्ट होगा और दूसरा रविवार सुबह 10 बजे। धन्यवाद।
ABP News आपको रखे आगे।